है तो हैफिंड कैसे हैं आप दोस्तों आج मैं आपको बताने वारe है बजट फोन के बारे में बजट 5G फोन के बारे में जो रेट्मी का भी रसेंट रथалы लाउच किया ऐ इसके बारे में बताने वारे हूँ दोस्तों यह इस फोन के अंदर आपको क्या-k班 मिलता है और यह phone कितने का है सब मैं आपको बताऊंगा दोसों सबसे पहले बापता दूं यह जो phone Redmi 13C अभी recently launch किया गया है इसके अदर जो best variant आएगा वो आएगा 128 GB का और 4 GB RAM और 8 GB RAM में दो यहां पर यह मिलने वाला है आपको अब यह जो मेरे पास जो phone है यह है light green color या बोलते हैं star air green color इसको बोलते हैं इस color को इसके box में आपको 3-4 चीज़े ही मिलती है ज्यादा कुछ नहीं मिलता मतलब कि इसके अंदर आपको silicon cover नहीं मिलने वाला स्रिफ phone मिलेगा फोन के साथ आपको एक charger मिलेगा एक adapter और एक यह और एक आपको exact pin मिलने वाली और इसके अलावा इसके अंदर आपको बस खाली manual मिलेगा अब इसके अंदर जो cable दी गई है केबल आपको दी गई है एक type A cable to type C cable इसके अंदर दी गई है जो कि आजका सभी उसमें आई रही है अब बात करें फोन की अब फोन का जो design है काफी अच्छा यह design यहां पर दिया गया है पूरा यहां पर plastic है पीछे से पूरा plastic दिया गया है side की frame भी पूरी plastic की framing है यहां पर आपको नीचे की तरफ एक mic दिया गया है mic का hole दिया गया होल बगल में आपको type C का charger के लिए adapter दिया गया है और एक single speaker दिया गया है जो की normal decent के लिए अच्छा है उपर की तरफ दिखेंगे तो आपको 3.5 का jack दिया गया headphone jack यहां पर side में आपको यहां पर power key plus finger sensor इसी के अंद factor मतलब कि यहां पर आपको सिम डालने के लिए सिम ट्रे दी गई है यह सिम ट्रे के अंदर सब सच्छी वारित बात कि यहां पर आप दो सिंद के साथ अपना SD card भी लगा सकते है वन डिवी तक का आप इसके अंदर SD card लगा सकते है जो की काफी अच्छा है यहां पर दिया ग प्लास्टिक कर दिया और अगर आप लाइटिंग में देखेंगे थोड़ा उपर नीचे करके तो आपको यहां पर पूरी लाइनिंग दिखाई देखिए कि कि इसकी कलर्स के उपर आप दिख सकते है अब यहां पर आप देखेंगे साइड नीचे की तरफ देखेंगे तो और इस तरफ आपको यह दिया गया है सिम ट्रे यहां पर आपको जैसा कि मैंने बताया है कि हाइब्रीड नहीं है यहां पर आप डबल डबल से में और एक सिंगल कार्ट लगा सकते हैं साइड में आपको यहां पर आपको पावर की देगी और इसी के अंदर आपको फिंगर बाई यहां पर देखें पीछे की तरफ देखेंगे दो कैमरे दिये गया है एक 50 मेगा फिक्सल का और एक सिंपल यहां पर फ्लेश लाइट दी गई है यहां पर फ्रेंट में देखेंगे यह पूरी LCD डिस्प्ले दिया गया है बट एक चीज इसमें अच्छे है कि इस रेंज में भी आपको गोरिला प्रोटेक्शन दिया गया है थ्री का और जो की काफी अच्छा है इस रेंज के मोबाइल के अंदर अब दिखने में तो यह कि यहां पर ब्रांडिंग दी गई क्योंकि यह 5G फोन है अब बात करें इसकी प्रफॉएंस की और इसकी बैटरी की तो पर आपको ले आओ है बाट फोन में तो यहां पर आपको देखेंगे MIUI का वर्जन दिया गया है 14 और Android 13 इसके अंदर इंप्लेट दिया गया है यह वाला जो वेरियंट है के तीन वेरियंट में आये हैं 4GB, 128GB, 8GB, 128GB और 8GB, 256GB तीन वेरियंट में यह है मेरे पास है यह 4GB, 128GB वाले वेरियंट यहां पर आप देखेंगे इसके अंदर जो आपका प्रोसेसर दिया गया है बहुत शांदर दिया गया है जैसा कि आप देखेंगे 4GB का रेम वाला है मेरा और इसके अंदर डाइट में से 61 प्लस, Octa-Core, Maximum 2.2 का प्रोसेसर दिया गया है जो कि इस रेंज के अंदर काफी अच्छा है और 5G के साब से तो बहुत शांदर इसमे में और इसकी प्रफॉमेंस में आपको कोई भी यहां पर दिक्कत नहीं होगी और यहां पर आप देखेंगे 4 प्लस, 4GB के आप वर्चुल रेम भी डाल सकते हैं जिससे आपका 4 प्लस, 4GB के आपकी रेम हो जाएगी तो यह चीज़ भी यहां पर बहुत करें इसकी प्रफॉ गूब कर सकते हैं अनिस्टॉल आराम से यहां पर विखकते हैं यहां पर आपको रैटमी कर द bı Amen गया इंध और चुकर दिया गया चोंड भी पर Dec यहां पर easily fastly चलता है अगर आप कुछ बहुत सारी चीज़े खट्टी खोल भी लेंगे तो भी अगर आप performance देखेंगे तो performance में कोई lagging नहीं होगी और सब यहां पर easily चल रहा होगा अगर आप देखें अब मैंने इतनी सारी चीज़े खोल लिए तो भी यहां पर फटाफट वर्किंग में चल रहा है तो इस रेंज के साब से हैंट्ट बढ़िया है और वजट फोन में 5G फोन बैस्ट है यहां पर अब पर पॉट्रेट दे दिया गया है नाइट मोड में आपको उच्छी फोटो ले सकते हैं और मैक्सिमा 50 मेगा फिक्सल तक आप यहां पर फोटो क्लिक कर सकते हैं यहांपर आप देखे मैंने कुछ फोटो लिए अभी जैसे यह मैंने चोटे सी एक बस की फोटो लिये आ और इसका जो साइज है 2.08 MB का आ रहा है और इसकी फोटो कॉलिटी में हाँ पर अच्छी आ रही है और इसको में जूम करके भी देखूं तो कहीं से कहीं फोटो कोई भी पटी नहीं आ रही है क्योंकि दूप में किची गई है यह भी फोटो यह पोट्रेट वाली है सेम लोके अच्छी यहां पर आ रहे हैं और यह मैंने बाहर की किची थी 50 MP पर ही और यह आप देखेंगे फ्रंट केमरे की फोटो भी काभी अच्छी है इस रेंज के साब से ज्यादा बुरी नहीं है और आप लेना चाहें तो ले सकते हैं इस रेंज में अच्छा हैंड़ेट यहां पर दिया गया है उमीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो थेंक्यू सो मच तो उमीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीस लाइक जरू करें और ऐस झाल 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 झाल